Class nine from M L Aggarwal chapter 17 trigonometrical ratios ठीक है? तो इसके जितने भी बेसिक कॉन्सेप्ट हैं, हमने इसे अपलोड कर दिया ओनली सिंगल वीडियो। और याद रखिएगा, उस वीडियो में हमने आपके ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक के जितने भी कॉन्सेप्ट हैं, सभी के सभी हमने उसे एक्सप्लेन करके वीडियो को अपलोड कर दिया है। एंड आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी ऑलरेडी अपलोड कर देंगे हम, एंड कमेंट बॉक्स में भी है, तो प्लीज़ आप वहाँ से इसके पूरे कॉन्सेप्ट को देख सकते हैं। चलिए कुछ फिर भी बेसिकली बात करते हैं कि जैसे यहाँ पे है राइट, देखिए चैप्टर के नेम में 80% सॉल्यूशन होता है, ठीक है, इसे याद रखिएगा। जैसे यहाँ पे trigonometrical की बात है, जैसे यहाँ trigonometry है, तो trigonometry means tri, tri means क्या होता है, ट्रायंगल, गॉन मीन्स होता है उसके थ्री साइड्स, याद रखिएगा। Tri means triangle, gon means three sides, metry means होता है मेजरमेंट, यानी ट्रायंगल के तीनों साइड्स यानी थ्री साइड्स को मेजर करना ही trigonometry कहलाता है। क्लियर। अब जब यहाँ पे राइट है, trigonometrical मीन्स क्या होता है, उनके जो साइड्स होते हैं थ्री साइड्स, उसको अपॉन में करना है और उसके जो नेम फाइंड होते हैं वही कहलाता है आपका trigonometrical ratio. तो ये सभी कॉन्सेप्ट हमने उस वीडियो में पूरी तरह से कर दिए। Trigonometry ratio, trigonometry identities, degree and degree, आपकी इस बुक में डिग्री 90 डिग्री हमने 360 तक का एक्सप्लेन कर दिया है, जो आपको ट्वेल्थ या कॉलेज में भी अप्लाई होगा। क्लियर। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्टली है, रिक्वेस्ट है सॉरी, आप उस वीडियो को एक बार ज़रूर देखें। आप ये ज़रूर बोलेंगे कि हाँ सर बेस्ट वीडियो था और हमारे पूरे कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए, और उस वीडियो से ही आपके पूरे ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएंगे। जैसे यहाँ पे है trigonometry ratio, तो चलिए हम फिर भी इसे एक्सप्लेन करते हैं। Trigonometry का सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट, सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट, हम बात किसकी कर रहे हैं, ट्रायंगल। तो trigonometry में ऐसा कोई क्वेश्चन हो ही नहीं सकता जो 90 डिग्री विदाउट ट्रायंगल सॉल्व हो जाए। ये इसका फर्स्ट इंपॉर्टेंट आइडेंटिटी है, ठीक है। अगर आपके पास कोई क्वेश्चन है trigonometry का और उसमें 90 डिग्री अवेलेबल नहीं है तो समझ जाइए उसे आप सॉल्व नहीं कर सकते, वो क्वेश्चन रॉन्ग है। ये बात याद रखिए, कोई भी ऐसा क्वेश्चन हो ही नहीं सकता trigonometry के अंदर जो 90 डिग्री को के बिना सॉल्व हो। ये पहला आइडेंटिटी हुई है, ये बात याद रखिएगा। अगर 90 नहीं है तो trigonometry नॉट पॉसिबल। तो फर्स्ट आपका जो स्टेप था वो क्लियर हुआ। सेकंड स्टेप सबसे इंपॉर्टेंट, फर्स्ट है कि 90 अगर नहीं है trigonometry नहीं है, ठीक है, फर्स्ट स्टेप। सेकंड, 90 के फ्रंट पे ही आपका हाइपोटेनस होगा, आप डिसाइड नहीं कर सकते कि हाइपोटेनस कहाँ होगा, ठीक है। अगर हम बोले कि इस ट्रायंगल में आप बताइए हाइपोटेनस कहाँ पे है, तो श्योर है कि बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे बोलते हैं sir this is hypotenuse, no this is wrong. क्यों? क्योंकि 90 कहाँ है, अगर 90 नहीं है तो आप कैसे करना है। तो उस जो हमने वीडियो अपलोड किया है सभी कॉन्सेप्ट हैं उसमें, ठीक है। 90 नहीं है, no hypotenuse, no perpendicular, no base. अगर 90 है तो ही सभी पॉसिबल है। और याद रखिएगा 90 के फ्रंट पे ही हाइपोटेनस होगा, हाइपोटेनस के फ्रंट पे ही आपका परपेंडी होगा, और बेस जिसमें 90 डिग्री स्टैंड होगा, स्टैंड मतलब खड़े हुए पोजीशन पे होगा, वही आपका बेस होगा। मान लीजिए एक क्वेश्चन है, in triangle A B, A B C, in triangle A B C which have angle B is 90 degree. तो सपोज आपने ये बना लिया, ठीक है, राइट है। मान लीजिए हम, अ, एग्जाम में बैठे हैं और ये कुछ डायग्राम को बना रहे हैं, ये आपने बनाया एकदम राइट है, और हमने एक डायग्राम बनाया और हमने जल्द जल्दी जल्दी में, जैसे नहीं बोलते फास्ट करने में, ए और बी यहाँ पे कर दिए और सी यहाँ पे कर दिए, और क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या है कि एंगल बी 90 डिग्री, क्लियर। तो भाई हमने तो बी, अब हम सोच रहे हैं मैं कट नहीं करना चाहता, मैं सॉल्व करना चाहता हूँ, तो 90 तो मेरे अकॉर्डिंग ये हो गया ना भाई, क्वेश्चन तो मैं कट नहीं करना चाहता डायग्राम, तो हमने 90 इसे शो कर लिया। अगर ये 90 है तो फिर आपका हाइपोटेनस ये होगा। अब आप बोलेंगे सर ये तो बहुत अजीब हुआ, राइट है, कोई रॉन्ग नहीं है, ये आपका हाइपोटेनस, और हाइपोटेनस के फ्रंट पे ही आपका परपेंडी होगा, और 90 कहाँ पे स्टैंड है, यहाँ पे, तो ये बेस। आप एक बार मेजर कर लीजिए, राइट है रॉन्ग, चेक कर लीजिए। क्या है इसमें हाइपोटेनस, ए सी, इसमें हाइपोटेनस क्या है, ए सी। परपेंडी क्या है, ए बी, परपेंडी क्या है, ए बी, राइट हो रहा है, हो रहा है। अब मान लीजिए बाय मिस्टेक आपका एक फ्रेंड बी को यहाँ पे कर दिया, A B and C by mistake, अब वो भी कट नहीं करना चाहता, तो उसके अकॉर्डिंग तो ये 90 हुआ ना भाई, क्वेश्चन तो ये बोला गया कि एंगल बी 90, तो एंगल बी तो 90 हो गया। अब इसके अकॉर्डिंग ये क्या हुआ, हाइपोटेनस, इसके फ्रंट पे आपका परपेंडी, और बी 90 किस पे डिपेंड है, यहाँ बेस, तो आप चेक कर लीजिए क्या ये राइट है, ये तीनों के तीनों राइट हैं, चेक करना है तो आप कर सकते हैं। क्लियर, एनी डाउट? चलिए आपने सेकंड स्टेप क्लियर कर लिया। अब बात करते हैं ट्रायंगल के जो साइन कॉस टेन, क्योंकि देखिए 3 उसको भी हम आपको बता रहे हैं कि ये नेम कहाँ से आए। तो ये बताइए एक ट्रायंगल में कितने साइड होते हैं, आप ही बताइए कितने, 3।
ठीक है, अब आप सिक्स क्लास सेवन क्लास में कम्युनिकेटिव एसोसिएटिव प्रॉपर्टी तो पढ़े होंगे ना, एडिटिव इनवर्स, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। तो उसमें आपने क्या पढ़ा कि ए में बी को ऐड करिए चाहे बी में ए को ऐड करिए, दोनों इक्वल होते हैं ना। मल्टीप्लाई में भी ए में बी का इंटू करिए चाहे बी में ए का इंटू करिए, इक्वल ही होते हैं ना। टू में थ्री का करो चाहे थ्री में टू, इक्वल ही है ना। तो वही तो यहाँ पे भी करना है। कैसे भाई, आपके पास दो क्या है, ये थ्री साइड्स हैं। कितने साइड्स हैं? थ्री साइड्स हैं, राइट। नाइन्टी पॉसिबल है। तो थ्री साइड्स में हम आपको बोल रहे हैं भाई Trigonometry Ratio आप पढ़ रहे हैं ना, रेशियो का मीन्स क्या होता है ये बता दीजिए। रेशियो मतलब होता है अपॉन करना, अपॉन करिए ना। आपके पास साइड कितने हैं? थ्री ना, तो वन बाई वन करिए। अब आपको क्या पसंद है? सर मुझे A B upon A C पसंद है। चलिए एक, एक स्टूडेंट ने बोला कि सर मैं पहले A B upon A C करना चाहता हूँ, ठीक है। एक स्टूडेंट्स बोलता है कि सर मैं A B upon B C करना चाहता हूँ, ठीक है, उसकी बात सुनी गई। अब एक स्टूडेंट बोलता है सर मैं A C upon B C करना चाहता हूँ, चलिए वो भी सुना गया। तो यही तो है साइन कॉस टेन, और कहाँ से आ गए, यही तो है। अब भाई किसी ने एक टारगेट किया कि मैं ए बी को ही ये तीनों को डिवाइड करूंगा, तो ए बी को उसने किसमें के साथ कर दिया, ए बी को कर दिया ए सी के साथ फर्स्ट, ए बी को कर दिया बी सी के साथ, तो क्लियर। और थर्ड ए बी को कर लिया A B B C and A B, यानी ए सी का ए बी के साथ। सिंपल, कोई भी आप थ्री ले लीजिए ना, क्योंकि थ्री साइड्स हैं तो थ्री ही अपॉन होंगे ना, और जो थ्री के अपोजिट होते हैं, वही बात आ गई ना कम्युनिकेटिव, कि हम इसमें ऐड करें चाहे इसमें ऐड करें। वही है कि यहाँ पे A B upon A C है तो हम इसे A C upon A B नहीं कर सकते, कर सकते हैं। क्या हम A B upon B C को B C upon A B नहीं कर सकते? कर सकते हैं, क्यों नहीं कर सकते? और ए सी को B C upon A C कर सकते हैं, क्यों नहीं कर सकते? तो भाई यही तो है sine cos tan cot sec cosec. अब चलिए आपको प्रूव करते हैं कि कैसे हुए, और हम आपको ट्रिक भी बताएंगे कि आप जल्द से जल्द कैसे इसका आंसर मतलब रेशियो या लर्न कर पाएंगे। ये आप एक ट्रायंगल बना लीजिए, चलिए बन गया, ट्रायंगल कर लीजिए ए बी सी, क्लियर। अब हम इसमें हमारे पास तो सिक्स नेम होते हैं trigonometry ratio, sine cos tan cot sec cosec, तो हमें सिक्स नहीं करने हैं, सिर्फ थ्री अटेंड करिए ना। कौन कौन से? Sine cos and tan, clear. ये सभी कुछ उस वीडियो में है और बेस्ट एक्सप्लेनेशन है, तो प्लीज़ वहाँ से भी आप देख सकते हैं। तो फास्ट हो रहा है, वो एकदम स्लो आपको एक्सप्लेन किया गया है।
साइन तो देखिए 90 के फ्रंट पे आप पहले hypotenuse, perpendicular and base, clear. मान लीजिए आपको लर्न नहीं है, बहुत से स्टूडेंट्स इसको लर्न कर रहे थे, पी बी क्या क्या नाम होता है, ठीक है। हम इसे बिल्कुल आपको नहीं बताएंगे कि आप उसको लर्न करें या टाइम एक्सपेंड करें कि सर एक बार लिखें फिर उसको लर्न, नहीं नहीं, बिल्कुल भी नहीं। आपको बेस्ट ट्रिक देते हैं जिससे आप तुरंत लर्न हो जाएगा आपको, ठीक है। इसके लिए आप क्या करिए, एक लाइन, ये तो श्योर है कि रेशियो हम पढ़ रहे हैं तो अपॉन तो होगा, क्लियर, अपॉन तो होगा, ये तो क्लियर है, ठीक है। अपॉन के नीचे इसको आप टेन को थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए। अब यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, साइन और कॉस, ये दोनों में पहले से एडवांस एच कर लीजिए, एडवांस कर लिए, कोई प्रॉब्लम, इतना तो आप लर्न कर सकते हैं ना, कोई प्रॉब्लम है क्या, नहीं, चलिए ठीक है। एच एच आपको लर्न हो गया, यानी साइन आपसे कोई पूछे तो upon H, cos upon H sir, ठीक है। अब ये बताइए, एच तो हमने राइट कर दिए, बचे क्या, पी एंड बी। अब पी और बी को थोड़ा सा ऐसे लिखिए, पी को हमने, बी को हम पहले कर दिए, ठीक है, बी को ऊपर और पी को नीचे। तो थोड़ा सा अच्छा लग रहा है क्या, थोड़ा सा सोचिए जरा सा, क्या आपको थोड़ा सा बेस्ट लग रहा है या कोई सेटअप दिख रहा है क्या, कोई मिरर हो सकता है क्या पॉसिबल, नहीं। अगर हम इसी के प्लेस पे पी अगर कर दें और इसी लाइन को आगे बढ़ा के ऐसे कर दें तो, तो क्या इसका मिरर पॉसिबल है? इसका भी देखिए मिरर पॉसिबल, लेकिन ये बेस्ट लग रहा है, ठीक है। मतलब कहने का मीन्स है कि एक ये लाइन में ये दोनों टच हो रहे हैं, हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, और कोई अलग नहीं है। देखिए अगर हम यहाँ से, यहाँ से बाइसेक्ट कर दें तो ऊपर पी दिख रहा है, नीचे क्या दिख रहा है, बी, और ये एक इमेज फॉर्म भी कर रहा है। तो बस यही तो करना है, आप ये पी और बी जो हमने एक सैम्बल बनाया, ये सैम्बल को आप इसमें कर दीजिए और नीचे वाले में उसका अपोजिट कर दीजिए, क्लियर। तो आपको ये लर्न भी हो जाएगा, जस्ट आपको फ्यू सेकेंड में आपको ये रिमाइंड भी हो जाएगा। मतलब कहने का मतलब एक सैम्बल जिसे हमने पी बनाया और इसी पी में आगे जाके हमने बी बना दिया, तो देखिए एक सैम्बल बन गया। अब इसमें से वन बाई वन इसे टेक करके यहाँ पे लिख लीजिए, इतना आपको समझ में आ गया। तो देखिए हमने यहाँ पे राइट कर दिया पी और बी। तो अगर आपसे कोई पूछे कि trigonometry ratio साइन का बताइए, तो आप क्या बोलेंगे, सर अपॉन एच होगा, और साइन का आपने फर्स्ट नंबर पूछा है तो आप P upon H sir, P upon H, ठीक है। कॉस अगर पूछें तो पी का just opposite B, B upon H. और टेन का फार्मूला क्या होता है, साइन अपॉन कॉस ही होता है। क्या होता है, साइन अपॉन कॉस।
क्लियर। अब मतलब इन दोनों को आप डिवाइड कर दीजिए, तो डिवाइड करेंगे तो एस से एस कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या बच गया, पी और बी। जो हमने ये सिंबल बनाया वही आपका टेन का है, तो ये सिंबल को यहाँ पे लिख दीजिए। देखिए एक सिंबल पूरा एक्सप्लेन, क्लियर, और बेस्ट ट्रिक भी है। अब देखिए इसके बाद जो सिक्स नेम है, थ्री नेम्स हैं, कॉट, सेक एंड कॉसेक। चलिए इसे भी एक्सप्लेन करते हैं कि आपको लर्न कैसे हो रेशियो। तो देखिए अगर हम बात करें साइन, हमको नहीं पता है किसका क्या अपोजिट है, कॉस नहीं पता, कोई बात नहीं, टेन, क्लियर। अब देखिए कॉस का लास्ट अल्फ़ाबेट क्या है, एस है, एस आप यहाँ पे लिख लीजिए। इसके फर्स्ट में क्या नेम है, अल्फ़ाबेट सी, सी को बैक साइड लिख लीजिए। अब आप बताइए एस से स्टार्ट होने वाला जो सी में ख़त्म हो वो कौन सा नेम है, तो चेक करिए साइन के बाद कॉस, कॉस तो नेम ही है, उसी का अपोजिट चेक करना है। टेन नहीं है क्योंकि एस से स्टार्ट नहीं है, एस से स्टार्ट होने वाला देखिए सिर्फ एक है, वो क्या है, सेक, और सी में लास्ट है, हाँ है, लास्ट बीच में क्या है, ई, ई यहाँ पे लिख लीजिए, सिंपल। अब आपको कभी भी नहीं भूल पाएगा कि कॉस का अपोजिट क्या होगा। टेन, टेन का आप नाम देखिए, फर्स्ट अल्फ़ाबेट क्या है, टी। तो आप वो, अ, क्या बोलते हैं, आप वो मूवी तो देखे होंगे ना, खिलाड़ी सात सौ छियासी, अक्षय कुमार की, उसमें एक, ए, मिथुन ने एक रोल किया है T T, T T, T T समझ रहे हैं ना, वो एक तुकाराम करके था, तेंदुलकर ऐसे बोलता था। वैसे यहाँ पे देखिए टी है, तो ऐसा कौन सा नाम है भाई जिसमें टी आ जाए दोबारा, तो किसमें है, कॉट में। तो आप कॉट को टी टी नाम से भी जान लीजिए ना, इसको टी टी याद रखिए, यानी टेन का कॉट, यानी इसे टी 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 बोलिए। कॉस का तो ऑलरेडी हमने अल्फ़ाबेट ही सेट कर दिया। अब ऐसा कौन सा है जिसका सेट नहीं है, वो है साइन, तो साइन का आप कॉस सेट कर लीजिए। क्लियर। इसके फुल एक्सप्लेनेशन प्लीज़ वो वीडियो देख लीजिएगा, आपको पूरे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। और हम इसके बाद चलते हैं एक्सरसाइज की ओर। तो ये देखिए अब इससे आपका क्लियर हो गया कि जो कॉट है वो किसका अपोजिट है, टेन। तो टेन का जो आपका ये पी अपॉन बी है इसको अपोजिट लिख दीजिए। आपको लर्न सिर्फ माइंड में ये थ्री ही रखने हैं, ये तो थ्री अपोजिट होते हैं, हमने आपसे बताया था ना, वही बात आ गई, कम्युनिकेटिव प्रॉपर्टी, इधर से करिए चाहे इधर से। वैसे ही हमने थ्री आपके दिखा दिए, साइन कॉस टेन आपको लर्न हो गया होगा शायद, और लर्न हो गया होगा देखते ही देखते वीडियो, तो इसके अपोजिट कर दीजिए। भाई टेन का अपोजिट क्या है, कॉट, तो यहाँ क्या है, पी अपॉन बी, तो बी अपॉन पी कर दीजिए। सेक किसका अपोजिट है, कॉस का, तो कॉस के वैल्यू को अपोजिट कर दीजिए, बी अपॉन एच है, एच अपॉन बी कर दीजिए।
क्लियर। कॉसेक, अब देखिए एक का सेटअप नहीं है तो क्या मतलब का है, हमको तो, हमको तो दो लर्न है ना, दो तो माइंड में आ गए, तो थर्ड अपने आप इतना माइंड में आ जाता है कि सर साइन का कॉसेक ही होगा, दो ही तो बचते हैं ना, इसमें सेट करने की कोई ज़रूरत है ही नहीं। तो यहाँ पी अपॉन एच है तो ये आपका एच अपॉन पी, ठीक है। और ये हुआ आपका identities, सॉरी ratio. तो प्लीज़ आइडेंटिटी के लिए वो वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा। आपके इसके भी जो वीडियो हमने यहाँ पे एक्सप्लेन किया उसमें फुल डिटेल बताया गया है, तो प्लीज़ आप देख लीजिएगा। हम चलते हैं एक्सरसाइज की ओर। Now exercise 17 to first, सबसे फर्स्ट 90 है नहीं है, क्वेश्चन रॉन्ग। तो देखते हैं first from the figure first. चलिए भाई देखिए 90 है, हाँ है, trigonometry अप्लाई। ये फर्स्ट 90 नहीं है, question fail. So given below find the value. भाई sine cos tan cot sec cosec सभी को तो निकालना है, तो find the all trigonometry ratio. चलिए डायग्राम है। अब देखिए इसको सॉल्व करने के आपके दो तरीके होते हैं, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहे हैं। अगर आपके पास 90 डिग्री का ट्रायंगल है, ये जो नहीं trigonometry में ही हो, अगर आपके दो साइड्स हैं तो थर्ड साइड निकालने के लिए पाइथागोरस, ठीक है, ये बात याद रखिएगा। और अगर आपके पास वन साइड है और यहाँ पे एंगल दिया हुआ गिवन 45, तो उसके लिए आप trigonometry ratio का यूज़ करेंगे। दो बातें बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से आप समझ गए। अगर आपके पास दो साइड हैं तो थर्ड साइड के लिए आप पाइथागोरस यूज़ करेंगे, और अगर आपके पास एक ही साइड का लेंथ है और एंगल गिवन है 45, 30, 60, तो फिर आप trigonometry जो नेम है इसका यूज़ करेंगे। ये आपको इलेवन ट्वेल्थ टेंथ में भी यूज़ होगा, तो ये बात याद रखिएगा। चलिए फर्स्ट नंबर करते हैं। हमें trigonometry ratio फाइंड करना है, तो बात भाई trigonometry ratio में तो ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि नाइन परपेंडी का यूज ना हो। 90 ये है तो ये आपका हाइपोटेनस, परपेंडी और ये बेस, तो हमें परपेंडी तो लगेगा ही लगेगा। तो सबसे पहले आप क्या लिखेंगे, in right triangle, right angle triangle P M O from Pythagoras, और ट्रिक के अकॉर्डिंग इसे सम एक्सप्लेन करेंगे थ्योरम। सो पाइथागोरस क्या होता है, हाइपोटेनस स्क्वायर यानी O P square equal to perpendicular P M square plus O M square. O P क्या है, 15, 15 स्क्वायर, पी एम फाइंड करना है, no problem, O M 12, 12 का square, 15 square also you know that 225, 12 का स्क्वायर 144, ट्रांसफर कर दीजिए, minus one four four P M square. So minus करने में 81, पी एम को स्टॉप कर दीजिए, स्क्वायर को ट्रांसफर कर दीजिए। सो 9 ये आ गया आपका लेंथ या हाइट आ गया, जो भी आप समझें, लेंथ या हाइट, क्योंकि हाइट ही बोलेंगे, लेंथ तो पॉसिबल नहीं क्योंकि स्टैंड पोजीशन पे है। अब हमारे पास सभी वैल्यू हैं, तो Trigonometry Ratio एक वन बाई वन कर दीजिए ना। तो चलिए now trigonometry ratio, metry ratio देखिए आपको यहीं पे ही आपको लर्न करा देंगे, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। हमारा सिर्फ थ्री पॉइंट है, साइन कॉस टेन, क्योंकि थ्री रेशियो अगर हमने फाइंड किया तो तीन तो अपने आप आ जाएँगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं साइन की ओर। हमने आपसे क्या बताया था ट्रिक के अकॉर्डिंग, साइन कॉस बस दो को ही राइट करिए। हमने बताया था कि आप साइन और कॉस को लर्न कर लीजिए कि अपॉन में एच ही बोलना है, फर्स्ट हुआ। और ऊपर के लिए हमने एक सिंबल बनाया था इस तरह का, तो ये ऊपर से दिख रहा है पी, नीचे से बी, तो पी इसमें कर दीजिए, नीचे वाले में बी कर दीजिए, सिंपल। अब वैल्यू पुट कर लीजिए, परपेंडी नाइन, हाइपोटेनस फिफ्टीन है ना, फिफ्टीन। चलिए बेस ट्वेल्व, हाइपोटेनस फिफ्टीन, और हमने आपसे क्या बताया, अब देखिए यहाँ देखने की कोई ज़रूरत नहीं, अब डायग्राम बिल्कुल ही मत देखिए, उसकी यूज ही नहीं है। कैसे, टेन, टेन को हमने आपसे क्या बताया था, साइन अपॉन कॉस होता है फार्मूला, क्या होता है, साइन अपॉन कॉस। तो इसका आप फिफ्टीन से फिफ्टीन कट कर दीजिए ना, आपको देखिए ऊपर नहीं देखना है, जबकि फार्मूला हम जानते, आप भी जानते हैं पी अपॉन बी, एस से एस कट करेंगे तो पी अपॉन बी होगा, यानी पी क्या है आपका नाइन और बी क्या है ट्वेल्व। तो देखिए ये आप राइट करना चाहते हैं फिफ्टीन से फिफ्टीन कट कर दीजिए, नाइन अपॉन ट्वेल्व हो जाएगा, सिंपल। तो ये एस से एस कैंसिल हुआ, पी अपॉन बी, फिफ्टीन से फिफ्टीन कट करेंगे नाइन अपॉन ट्वेल्व। ये तीन क्लियर हुए, अगर तीन क्लियर हो गए तो सब क्लियर हो गए। कैसे, चलिए देखते हैं कैसे। साइन का अपोजिट नहीं पता, कॉस का हमने बताया था, देखिए थ्री यहाँ पे अल्फ़ाबेट देखिए, लास्ट में क्या है एस, तो यहाँ पे आप लिख लीजिए एस, एस में खत्म हुआ, एस से हमने स्टार्ट कर रहे हैं। फर्स्ट में क्या है सी, तो सी यहाँ पे कर लीजिए। भाई ऐसा कौन सा नाम है जो एस और सी में हो, तो सेक है, तो इसका अपोजिट कर दीजिए। ट्वेल्व अपॉन फिफ्टीन का क्या हो जाएगा, फिफ्टीन अपॉन ट्वेल्व। चलिए क्लियर हुआ। आपको यहाँ पे राइट करना है एच अपॉन बी, आपकी इच्छा है कर लीजिए। क्या होता है एच अपॉन बी, अगर राइट करना चाहें तो, या तो फिर आप ऐसा लिख सकते हैं। दूसरा टेन, टेन को हमने आपसे बताया टी टी, तो टी टी मतलब कॉट, तो कॉट यानी पी अपॉन बी, तो यहाँ बी अपॉन पी लिखना हो लिख लीजिए, कोई बात नहीं, इसका अपोजिट कर दीजिए बस, डायग्राम देखने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब साइन का अपोजिट क्या होगा, कॉसेक, सिंपल। तो कॉसेक क्या हो गया, एच अपॉन पी।
तो एच इसका अपोजिट कर दीजिए, कोई भी देखने की ज़रूरत नहीं है। ये आपका फाइनल आंसर। अब ये तो हुआ आपका पूरा वैल्यू पुट हो गया। अब ये कैंसिल भी हो रहे हैं तो थ्री थ्री जा थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री अपॉन फाइव एंड थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री फाइव जा फिफ्टीन एंड थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व एंड थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री फोर जा, वही बात है, इसका अपोजिट लिखना था, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, यानी फोर अपॉन थ्री। सभी की वैल्यू आ गई, यही आपका आंसर है। तो साइन की वैल्यू हुई थ्री अपॉन फाइव, कॉस का हुआ फोर अपॉन फाइव, टेन का हुआ थ्री अपॉन फोर। इसका अपोजिट करना था, ये फोर अपॉन थ्री हो गया, ठीक है, और ये हुआ फाइव अपॉन फोर और ये हुआ आपका five upon three. Three upon five का five upon three, four upon five का five upon four, three upon four का फोर अपॉन थ्री, सिंपल। चलिए फर्स्ट का बी करते हैं। हमें ये वैल्यू फाइंड करनी है। देखिए ये तो खुद का फार्मूला है trigonometry identities का, इसकी वैल्यू वन होती है, देखिए वन ही आएगा और इसकी भी वैल्यू वन ही होती है, बस ये दो। तो चलिए सॉल्व भी करते हैं। तो फर्स्ट वही बात है कि सभी में थ्री साइड्स चाहिए और नाइन्टी ये है, हमने आपसे बताया था नाइन्टी के सामने आपका हाइपोटेनस, डायग्राम से कभी कंफ्यूज होने की ज़रूरत ही नहीं है। हाइपोटेनस के फ्रंट पे ही आपका परपेंडी होगा और ये आपका हो गया बेस। क्लियर। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं in triangle A C B from Pythagoras hypotenuse, तो हाइपोटेनस ही हमें फाइंड करना है। ए बी स्क्वायर, ए ये आपका A C square perpendicular plus base B C square. So A C, A C आपका twelve square plus B C five square, twelve का square one four four and twenty five, one six nine, और ये हो गया आपका A B equal to root one sixty nine means thirteen. तो ए बी की जो वैल्यू हुई वो थर्टीन, मतलब इसका लेंथ हुआ थर्टीन। चलिए वन बाय वन इसे प्रूव भी करते हैं। आंसर तो पहले से ही क्लियर है। फर्स्ट नंबर साइन, हमने आपको फार्मूला बताया कि अपॉन साइन और कॉस में अपॉन एच पहले से लिख लीजिए और साइन वाले में पी ऊपर कर दीजिए। तो भाई पी देखिए यहाँ पे क्या है ट्वेल्व, एच क्या है थर्टीन, ये आपका फर्स्ट आंसर। क्लियर। तो माफ़ कीजिएगा, आपका बेस ये है क्योंकि 90 आपका इसमें डिपेंड है, तो ये परपेंडी नहीं है, ये बेस है और ये आपका परपेंडी है, ठीक है। 90 के फ्रंट पे आपका ये परपेंडी होगा और ये आपका बेस है। क्लियर। थोड़ा सा ये क्योंकि 90 आपका इसमें डिपेंड है तो ये आपका बेस हुआ, ये स्टैंड पोजीशन पे है, ये आपका हाइपोटेनस है। तो परपेंडी यहाँ पे फाइव है, यहाँ पे क्या है फाइव, यानी फाइव अपॉन थर्टीन। क्लियर। इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि परपेंडी और बेस को हम आगे पीछे भी करेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ता। चलिए सेकंड कॉस है, तो कॉस के लिए भी हमने बताया था कि एच पहले से लिख लीजिए, पी का अपोजिट लिख लीजिए बी। तो बी देखिए बेस ट्वेल्व है, और हाइपोटेनस आपका कंटिन्यू थर्टीन। ये भी आपका क्लियर हो गया, नो डाउट। अब बात करते हैं थर्ड, इसका तो आंसर वन ही आएगा। देखते हैं कैसे। Sine square A plus cos square A, तो साइन की वैल्यू, तो साइन की वैल्यू क्या है फाइव अपॉन थर्टीन, तो फाइव अपॉन थर्टीन का स्क्वायर। कॉस का क्या है ट्वेल्व अपॉन थर्टीन, तो ट्वेल्व अपॉन थर्टीन का स्क्वायर। सो फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, थर्टीन का वन सिक्स नाइन, ट्वेल्व का square one four four, one six nine. LCM आप करके देख लीजिए, one six nine, twenty five plus one four four, add करके देखिए तो four five nine, four two six और ये one, one six nine upon one six nine, cancel होने के बाद वन ही आया ना आंसर, सिंपल। अब बात करते हैं फोर्थ नंबर। चलिए फोर्थ नंबर में देखिए sec square A minus tan square A minus tan square A. तो चलिए सेक, सेक किसका अपोजिट है, वही बात हो गई ना, हमें कहीं जाने की जरूरत नहीं है। सेक का अपोजिट किसका अपोजिट है, कास का, तो कास की वैल्यू क्या है पी अपॉन एच। तो देखिए ट्वेल्व अपॉन थर्टीन, तो थर्टीन अपॉन ट्वेल्व यहाँ कर दीजिए, थर्टीन अपॉन ट्वेल्व का स्क्वायर। अब टेन का फार्मूला, तो इसका अपॉन कर दीजिए, टेन का फार्मूला क्या होता है साइन अपॉन कास, तो एस से H cancel, P upon B, तो पी अपॉन बी, तो यहाँ पे देखिए पी क्या है आपका फाइव और बी क्या है ट्वेल्व, तो फाइव अपॉन ट्वेल्व कर लीजिए, क्लियर। अब यहाँ देखिए थर्टीन का स्क्वायर क्या हो जाएगा वन सिक्स नाइन, ट्वेल्व का square one four four minus five का ट्वेंटी फाइव, ट्वेल्व का वन फोर फोर, एलसीएम आपका one four four, one six nine minus twenty five, nine minus five four, six minus two four one. देखिए ये भी आपका कैंसिल होके वन आया ना। हम आपसे पहले बताए थे कि ये दोनों फार्मूले हैं, किसके फार्मूले हैं, trigonometry identities के। ये सभी कुछ एक्सप्लेन किया गया है उस वीडियो में, तो प्लीज़ ज़रूर देखिएगा। सो आज के लिए इतना ही, thank you, have a nice day.